जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 24 अगस्त 2022 बुधवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान गणेश जी की कृपा से आज का दिन 12 में से पांच राशियों के लिए बेहद खास रहेगा। इन पांच राशि वालों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है, बुधवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और Mithun Rashi में चंद्रमा प्रातःकाल छह बज के छप्पन मिनट तक रहेगा। उसके पश्चात kark Rashi में चंद्रमा शुरू हो जाएगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के चौपन मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छह बज के बावन मिनट पर होगा। आज राहु काल दोपहर बारह बज के तेईस मिनट से आरंभ होकर के दोपहर दो बजे तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें, किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज अभिजीत मुहूर्त उपलब्ध नहीं है, तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो Mesh Rashi से आरंभ करते हैं। Mesh Rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपको जीवन में आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। दूसरों के विचारों और बातों से ज़्यादा प्रभावित आज नहीं हूँ। आज काम के मामले में दिन आपके पक्ष में रहेगा। आर्थिक स्थिति को लेकर अभी थोड़ी संभल करके रहने की आपको आवश्यकता रहेगी। यदि आप समय पर अवसर का पूर्ण रूप से उपयोग कर लेते हैं तो आपका व्यावसायिक जीवन आपको भविष्य में अत्यधिक लाभ प्रदान कर सकता है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के समक्ष शुद्ध घी का दिया जला करके दुर्वांकुर हल्दी में मिला करके अर्पित करें। मोदक का नैवेद्य लगा करके ओम वक्रतुंडाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
आज आप में हिम्मत और आत्मविश्वास आदि का संचरण होगा। आप अपने बिजनेस में पूरा ध्यान दे पाएंगे, उससे अच्छा लाभ आप प्राप्त कर लेंगे। अपने अतिरिक्त धन को सुरक्षित जगह पर आपको आज रखना चाहिए। किसी काम में आपका अनुभव फायदेमंद साबित हो सकता है। युवाओं को नए रोजगार की प्राप्ति के योग हैं। आपको मान सम्मान की प्राप्ति के भी योग हैं और आज कुछ नई जिम्मेदारियां आपको मिल सकती है। आप जटिल समस्याओं का समाधान प्राप्त कर लेंगे। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को गुड़ का नैवेद्य अर्पित करें। दुर्वांकुर चढ़ा करके ओम गणराजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। Mithun Rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज दूसरों के भले की सोचेंगे और उनकी सेवा दिल से आप कर पाएंगे। आपके बिजनेस में तेजी आएगी और कोई नया काम शुरू करने की कोशिश आज के दिन आप कर सकते हैं। आज किसी के साथ धोखा आप बिल्कुल नहीं करें। काम की व्यस्तता में परिवार की अनदेखी भी नहीं करें। आपके पास नए अधिकरण अधिग्रहण होंगे, नए काम होंगे। आपकी सामाजिक स्थिति में सुधार होगा, आपकी संतुष्टि बढ़ेगी। रिश्तेदारों और मित्रों के साथ आपके संबंध पहले से काफी बेहतर होंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को मोदक का नैवेद्य अर्पित करें, दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम गणाध्यक्षाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। kark Rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज किसी काम की नए सिरे से शुरुआत आप कर सकते हैं। आपकी कपड़े आदि की शॉप है तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा। अधूरे कार्यों को पूरा करने में मित्रों का सहयोग मिलेगा। प्रॉपर्टी से आने वाले सुस्त रिटर्न से आप निरुत्साहित स्वयं को महसूस कर सकते हैं। अपने निर्णयों पर उचित आज ध्यान दें। यदि आप कोई निवेश करना चाहते हैं तो किसी विशेषज्ञ के मार्गदर्शन से आप निवेश कर सकते हैं। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के समक्ष शुद्ध घी का दिया जला करके पंचमेवा का भोग लगावे, दुर्वांकुर चढ़ावे और ओम गण राजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह।
सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज किसी दूसरे के काम में राय देने से आपको बचना चाहिए। आपके व्यापार को कोई बड़ी डील मिल सकती है। आर्थिक स्थिति को पुनः व्यवस्थित करने में अपना ध्यान रखें। युवाओं को ज़्यादा चीज़ों को सीखने की ज़रूरत है। माता पिता के साथ आज शॉपिंग करने का अवसर आपको मिल सकता है। निजी संबंध आपके आज यथावत और मधुर रहेंगे। समर्पित परिश्रम से यदि आप वरिष्ठों को संतुष्ट कर सकते हैं तो आपको आर्थिक लाभ भी मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के सामने शुद्ध घी का दिया जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, गुड़ का नैवेद्य अर्पित करें और ओम एक दंताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। Kanya Rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपकी कामयाबी में आपके करीबी लोगों का योगदान ज़्यादा रहेगा। किसी मल्टीनेशनल कंपनी से नौकरी के लिए अच्छा ऑफर आपको मिल सकता है। व्यापारी वर्ग कारोबार को आर्थिक बल देने के लिए लोन आदि की प्लानिंग कर सकते हैं, लेकिन पारिवारिक जीवन में गड़बड़ी, परिवार की बिगड़ती स्वास्थ्य सदस्यों की जो व्यवस्था है आपके मामलों में आज अवरोध उत्पन्न कर सकती है, इसलिए परिवार के लोगों का ध्यान रखें। आज किसी से विवाद करने से बचें, आज तनाव लेने से भी बचें। तो आज आपको भाग्य का साथ बहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में हरे मूंग का दान करें, दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम उमापुत्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपका मूड काफी अच्छा रहेगा। मेहनत के बल पर खास उपलब्धि प्राप्त कर लेंगे। आपको धन के मामले में अच्छे समाचार मिल सकते हैं। संपत्ति खरीदने का मन बनाने से पहले पैसे संबंधी नियमों को समझना आपके लिए जरूरी है। निजी संबंधों के मामले में आप काफी भाग्यशाली रहेंगे। विवाहित जातकों के लिए आवेग के कारण जीवन साथी के साथ आज अनबन हो सकती है, इसलिए आज क्रोध को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को गुड़ का नैवेद्य अर्पित करके ग्यारह दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम गण राजाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आप जो भी निर्णय लेंगे वह निर्णय आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अतिरिक्त धन को रियल एस्टेट में निवेश किया जा सकता है। अपने घर को अकेला आज नहीं छोड़ें। नौकरी आदि का बदलने का मन बनेगा। अचानक किसी से मुलाकात मधुर रिश्ते में परिवर्तित हो, हो सकती है। यदि कोई कानूनी मामला आपका लंबित है तो अदालती मामलों में आपको आज सफलता के योग बनेंगे। तो आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में हरे मूंग का दान करें, दुर्वांकुर चढ़ा करके ओम एकदंताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपका मन संतुष्ट व प्रसन्न रहेगा। आप अपने कार्यों को सलीके के साथ करके अपने लक्ष्य के निकट पहुंच पाएंगे। गवर्नमेंट से कोई बड़ा बेनिफिट आपको मिल सकता है। व्यापार में आर्थिक प्रगति के लिए मेहनत आपको करना चाहिए। ऐसे समय में बेहतर होगा कि अपनी कमजोरियों को किसी के आगे स्पष्ट नहीं रखें, चाहे वह आपका कितना भी करीबी क्यों ना हो। आज आपको भाग्य का साथ इकहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को गुड़ का नैवेद्य अर्पित करें, दुर्वांकुर चढ़ावें और ओम उमापुत्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आप अपने काम पर पकड़ बना करके चलेंगे। धन संबंधी जो समस्या चल रही थी आज वह समाप्त होने की संभावना है। आप किसी सरकारी संस्था के काम में अपना सहयोग दे सकते हैं। बेरोजगारों को मनचाहा काम मिलने के आसार हैं। प्रतिद्वंदी आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएंगे। स्थिर आय आपको बेहतर स्थिति के लिए प्रोत्साहित करती रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के सामने शुद्ध घी का दिया जलावें, पंचमेवा का नैवेद्य अर्पित करके ओम वक्रतुंडाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आप अपने व्यक्तिगत मामलों में अधिक रुचि लेंगे। धन के पीछे भागने के बजाय परिवार पर ध्यान देना आपके लिए ठीक रहेगा। प्रॉपर्टी के क्षेत्र में आपके द्वारा की गई पहल आज अंजाम तक पहुंच पाएगी। इच्छित नौकरी या काम आपको मिल सकेगा। व्यापारियों को साझेदारी या एसोसिएशन के माध्यम से अच्छा लाभ मिल सकेगा। आपका आत्मविश्वास भी आज उत्तम रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ छियानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का श्रद्धापूर्वक पूजन करें, पंचमेवा मोदक का नैवेद्य अर्पित करें और ओम उमापुत्राय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। meen Rashi वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपका काम दूसरों को खुश कर सकता है। कार्य क्षेत्र में इच्छित सफलता मिलने के योग हैं। आर्थिक दृष्टि से संतोष आपको मिलेगा। निवेश के लिए जानकार लोगों की मदद आप ले सकते हैं। प्राइवेट नौकरी करने वालों को अपनी वाणी पर आज थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। आपको अपने वरिष्ठों की उपेक्षा का सामना करना पड़ सकता है और आपके सहयोगी आपकी कमजोरियों को भुनाने की कोशिश कर सकते हैं, आपका काम बिगाड़ने की कोशिश करते हैं, कर सकते हैं, इसलिए सतर्क रहें। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में हरे मूंग का दान करें। दुर्वांकुर चढ़ा करके ओम एकदंताय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।